हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस video में आपको बताएंगे कि Bharat mein jansankhya vriddhi की समस्या पर निबंध कैसे लिखेंगे। तो doston, video को ध्यान से देखेंगे और video को अंत तक देखें। तो doston, सबसे पहले हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना। तो doston, प्रस्तावना में लिखेंगे jansankhya vriddhi दर विकासशील देशों की एक अहम समस्या बन चुकी है और इस समस्या से हमारा भारत देश भी जूझ रहा है। पूरे विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश हमारा पड़ोसी देश चीन है और दूसरा स्थान हमारे भारत देश का ही आता है। अगली हेडिंग डालेंगे jansankhya vriddhi के कारण। तो doston, इसमें लिखेंगे Bharat mein jansankhya vriddhi के निम्नलिखित कारण हैं, जैसे कि प्राचीन भारत में लोगों का जीवन मुख्यतः आध्यात्मिक और सामाजिक या आध्यात्मिक वातावरण की व्याप्ति के कारण लोगों की स्वाभाविक प्रवृत्ति संयम और सादे जीवन की ओर थी। अधिकांश लोग ऋषियों के आश्रमों में रहते थे, जहां उनमें सात्विक भावों का संचार होता था। किंतु आज लोग युवावस्था से लेकर मृत्यु पर्यंत तक गृहस्थी बने रहते हैं, जिससे ब्रह्मचर्य पर संयम न कर पाने के कारण संतानों उत्पत्ति में निरंतर वृद्धि हुई है। जन्म दर ज़्यादा और मृत्यु दर में कमी होने की वजह से jansankhya vriddhi की समस्या को विस्फोटक बनाने में सहायक हुई है। अगले हेडिंग डालेंगे jansankhya vriddhi को नियंत्रित करने के उपाय। तो doston, इसमें लिखेंगे jansankhya vriddhi को नियंत्रित करने का सबसे कारगर उपाय तो संयम या ब्रह्मचर्य ही है, जिसमें नर नारी, समाज और देश सभी का कल्याण है। समाज में पुत्र और पुत्री के सामाजिक भेदभाव को कम करना होगा। छोटे परिवार।
को ही सुखी जीवन जीने का आधार बनाया जाना चाहिए। इसके अतिरिक्त jansankhya vriddhi के दुष्परिणामों को भी ग्रामीण और अशिक्षित जनता को भली भांति अवगत कराया जाना चाहिए। छोटा परिवार सुखी परिवार। दोस्तों, अब अगली हेडिंग डालेंगे उपसंहार। तो इसमें लिखेंगे निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि jansankhya vriddhi की दर घटाना आज के युग की सर्वाधिक जोरदार मांग है। तो दोस्तों, ये था jansankhya vriddhi per nibandh। तो दोस्तों, अगर हमारा video आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें।